हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक और सेहतमंद होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ paneer bhurji की रेसिपी, जो करने में ज़्यादा वक्त लगता ही नहीं, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। रोटी हो, चावल हो, गर्मा गर्म बनाइए और इसके साथ इंजॉय कीजिए। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर मैंने दो प्याज लिया हुआ है, इसको हम छिलके को उतार लेती हूँ। प्याज के पानी में डालकर धो लेना है। प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को साइड पर रख लेती हूँ धो के। प्याज को यहाँ पर काट लेना है। यहाँ पर छोटे छोटे पीस में प्याज को काट लेना है। थोड़ी सी हरी मिर्च को भी काट लेती हूँ। टमाटर को भी यहाँ पर काट लेना है छोटे छोटे पीस में। देखिए सारे प्याज, हरी मिर्च, टमाटर को काट कर साइड पर रख लेती हूँ। यहाँ पर paneer को मैं यहाँ पर आधा किलो से थोड़ा सा कम है ये, इसे मैं हाथों से इसे हमें मसल लेना है छोटे छोटे इस तरह से। देखिए आप छोटे छोटे पीस भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं हाथों से ही इसे मसल लेती हूँ अच्छी तरह से और इसे हम साइड पर रख लेंगे। और कढ़ाई पर रिफाइंड oil डालना है। थोड़ी सी ज़ीरा डाल देती हूँ। प्याज, हरी मिर्च को डालकर इसे हमें भुनाई कर लेना है तीन चार मिनट के लिए। बीच बीच में प्याज को चलाते रहेंगे। यहाँ पर थोड़ी देर बाद यहाँ पर जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल देती हूँ। इसे भुनाई कर लेंगे। और यहाँ पर कटे हुए प्याज को डाल देती हूँ। यहाँ पर थोड़ी सी नमक डालना है। लो आंच पर अच्छी तरह से टमाटर को मिक्स कर लेंगे, गलने के लिए छोड़ देते हैं। बीच बीच में टमाटर को यहाँ पर चलाते रहेंगे। और टमाटर देखिए गल चुका है, तो यहाँ पर धनिया, haldi, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी ज़ीरा पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। और जो paneer को हमने यहाँ पर रखा था वो भी डाल देती हूँ। धीमी आंच पर ही paneer को अच्छी तरह से यहाँ पर हमें चला लेना है। कुछ समय बाद इसे चलाकर ढक लेती हूँ तीन चार मिनट के लिए, धीमी आंच पर छोड़ देते हैं। तीन चार मिनट के बाद ढक्कन हटा लेते हैं। इसे और थोड़ी देर के लिए चला लेंगे paneer को अच्छी तरह से। एक पैकेट Maggi Masala यहाँ पर ऊपर से डाल देना है। मिक्स कर लेती हूँ यहाँ पर और इसे हमें बिना ढके ही हम इसे धीमी आंच पर छोड़ देते हैं कुछ समय के लिए। यहाँ पर अच्छी तरह से चला लेंगे। और यहाँ पर थोड़ी सी मैं Dhaniya Patti भी ऊपर से डाल देती हूँ, बहुत ही अच्छी लगती है, आप भी बहुत आप भी डालिएगा। तो यहाँ पर Dhaniya Patti डालकर हम इसे मिक्स कर लेते हैं। क्विकली ये paneer bhurji बन जाती है एवरीवन, आप भी बनाइए और इसे इंजॉय कीजिए। तो कैसी लगी रेसिपी ज़रूर मुझे बताइए। Bye everyone.